नमस्कार दोस्तों वेल रसका है कि एक और नए इंट्रस्टिंग वीडियो में आप सब लोग कस्वागत है मेरा नाम है सुधीर और बात करेंगे इस वीडियो में हम निफ्टी और बैंक निफ्टी के बारे में दोनों के चार्ट को अंडरस्टेंड करेंगे समझने की कोशिस करेंगे यह मार्किट का जो चल रहा है कितने दिन और चलएगा जहां पर मारकिट खilता अब इस चीज मतने की कोशिस करेंगे तो जलदी से वीडियो को स्टार्ट करते हैं करने से पहले चंश कूर अगर आप देखो बिल फीचर्स करेंट यह अगर आप देखोगे तो करीब करीब 22 पॉइंट डाउ जोन नेगेटिव है नेस्डेक फूचर करीब 8 पॉइंट प्लस है यूरोपेर मार्केट भी फ्लैट है यानि कहीं पे भी कोई भी ऐसी नेगेटिविटी नहीं है जिसके बेसे से हम समझें कि मार्केट बहुत तेजी से नीचे जा सकता है कल भी यूएस मार्केट के अंदर एक अच्छी खासी रेली देखने को मिली थी क्योंकि मैंने आपको बोला ना कि यह एक कंटिनूसली ब्रेक आउट इन्होंने दिया है अब चांसे इस वेरी हाई कि यह लाइफटाम हाई की तरफ गढ़ सकते हैं यानि आगर देखा जाए त क्योंकि हम अल्रेडी चले हुएं अगर आप देखा जाए तो जब ग्लोबल मार्केट करेक्शन में थे तो हम काफी अच्छा चल रहे थे और हमने अल्रेडी 20,200 का लेविल हमने टस्ट कर चुके हैं अब यह जो लेविल है वो बेसिकली हमारे पास एक रजिस्टेंस एरिय है और यह रजिस्टेंस एरिया फ्लाल तो क्रॉस होने के चांसे थोड़े से कम देख रहे हैं क्योंकि जब ग्लोबल मार्केट इतने अच्छे हैं तो इसके बावजूद यहां पर बाइंग मिसिंग है थोड़ी बहुत बाइंग आती है तो तो त्रंस सेलिंग में पिरफेंग नीचे यहां पर भी क्लोजिंग नीचे ही और आज भी हमने कॉशक करने की कोशित करी क्लोजिंग नीचे आइंवक्य But Şu उपर के लेविल पर कंटिनूसली रिजिस्टेंस है तो बाइंग की मेरी इतनी रिकॉमेंडेशन नहीं है अब आपको यहां पर क्लियर ली एक पैटन दिख रहा होगा यहां से यह लो प्लस यह लो हमने मैच किया हुगा है और यहां से यह क्लियर ली ट्रेंड लाइन बनी आप एक वाइस को sell करके काम कर सकते हो यानि 907,350 के नीचे आप ईसको sell करके काम कर सकते हो टार्यट आपके पास होना चाहिए ज है यह चीज द्यान में ज़रूर रखिएगा ठीक है और यह पर्टिकुलर स्रीज में भी आपको दिखेगा उन्हें साथ सो की जो कॉल है वाँ पर एक क्रोड का ओपन इंटर्स कड़ा हुआ है उन्हें साथ सो की नीचे निफ्टी अगर करता है तो फिर प्रॉबम है अधर्वाइस उन्हें साथ सो की रेंज आपको देखने को मिलेगी कल बैंक निफ्टी की एक्सपायर यह तो बैंक निफ्टी को देख लेते हैं तो निफ्टी हमने देख लिया तो तो निफ्टी में सीधा सभी हुई है कि अगर यह उन्ने से 770 के नीचे जाता है तो एक बस सैल कर सकते हैं पहला थागे साफ सो पचास दूसरा टागेट अगर निसे यह साफ सो दसका होगा चोटे चोटे टागेट ही मिल सकते हैं आपको ज्यादा बड़े टागेट नहीं मिल सकते फिलाल यह condition एक बार अगर यह trend line breakdown होती है तो हो सकता है आपको एक बड़ा target मिल जाए ठीक है फिर भी market है कुछ भी कर सकता है यह point आप ध्यान में रखिएगा कि already यहाँ पर market ने consolidation किया यहाँ पर consolidation किया है तो दो दिन का consolidation हो चुका है अब chances बन सकते हैं कि एक movement आ सकता है ठीक है यह भी point आपको ध्यान में रखना है बैंक निफ्टी को देख लेते हैं तो बैंक निफ्टी के लिए देको बैंक निफ्टी में अगर देखा जाए तो यहाँ पर भी यह आप देख सकते हैं यह low था यह low हमने बनी इसके नीचे जाने की कोशिस करी फिर ऊपर चला गया तो कहीं ना कहीं बैंक निफ्टी ने क्या किया है यहाँ पर एक फॉल दिखाया था उसके बाद यह आप साइड के लिए इसको सस्टेन होना पड़ेगा 43,750 के ऊपर जो कि यह नहीं हो पा रहा है अगर इसके ऊपर सस्टेन करेगा तब ही हम एक्सपेक्ट कर सकते हैं कि यह हाई तक यह जा सकता है और एक बार अगर यह नीचे की तरफ मूव करना स्टार्ट करता है तो हम नी कीरिस सेडेगे को मिले äक्यूट आपको द्यान सकते हैं की आपको दियान में लखना ग्लोबल मारकिट की सिच्वेशन में आयदे को आप को बता चुका हूँ थो इंडिया तो कह सकते हैं इन में जो ब्रेक आउट है वो सस्टेनेबल है अभी तीरे तीरे हो सकता है आज भी आपको एक अच्छा मूब दिखाएं उसके बाद ही जब करेक्शन आने के चांसे थोड़े से कम दिख रहे हैं क्योंकि मुमिंटम स्ट्रॉंग है यूएस इंफलेशन घटी है तो उसके बाद जो फैड के डिसीजन है कि अब इंटरस्टेट उतने बढ़ाने की जुरूत नहीं पड़ेगी हो सकता है अगर इन फ्यूचर मार्केट य कर रहा है सिट लेक्स काम कर रहा है तो यह मार्किट तो पहले ही ऑब कर रÁ है क्योंकि अब ग्लोबल मार्केट में, सिर्फ योइस मार्केट ही पायषिपार रहा आपनी पर्सनल रैली में थीक है। तो आ फोब दोस्तो ये पार्टेटिक्लर डाटा आपको समझ में का पायो बटोस्तों फिलाल इस वीडियो में इतना है। आ डिमार्टिक्क्तों